PCS current news में अभी की खबर है, single-use plastic पर पूर्ण पाबंदी। केंद्र सरकार ने देश भर में 1 जुलाई 2022 से single-use plastic पर बैन लगा दिया है। पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने पिछले साल एक गजट अधिसूचना जारी कर प्रतिबंध की घोषणा की थी और अब उन वस्तुओं की एक सूची जारी की गई है। इसके तहत single-use plastic आइटम के मैन्युफैक्चरिंग, इंपोर्ट, स्टॉकिंग, डिस्ट्रीब्यूशन, बिक्री और इस्तेमाल पर बैन लगाया गया है। पर्यावरण मंत्रालय के तहत government body central pollution control board यानी सीपीसीबी ने उन आइटम्स की एक लिस्ट जारी की है जो बैन होंगे। प्लास्टिक स्टिक वाले ईयरबड्स, गुब्बारों की प्लास्टिक स्टिक, प्लास्टिक के झंडे, कैंडी स्टिक, आइसक्रीम स्टिक, सजावट वाले thermocol, plastic plate, cup, plastic packing item, plastic के इनविटेशन कार्ड्स, सिगरेट के पैकेट, 100 माइक्रोन से कम वाले प्लास्टिक और पीवीसी। सीपीसीबी ने कंज्यूमर्स से प्लास्टिक के बजाय इको फ्रेंडली विकल्प चुनने का अनुरोध किया है। उदाहरण के लिए सरकार ने प्लास्टिक की थैलियों की बजाय कॉटन की थैलियों का इस्तेमाल करने का सुझाव दिया है। इसके अलावा प्लास्टिक की थैलियों की जगह नेचुरल क्लॉथ का इस्तेमाल किया जा सकता है। ऑर्गेनिक कॉटन, ऊन या बांस से बने टिकाऊ कपड़े धोने पर प्लास्टिक के रेशे नहीं छोड़ते हैं। आइए जानते हैं कि single-use plastic क्या है। तो ये प्लास्टिक से बना वह प्रोडक्ट है जिसे एक बार ही इस्तेमाल किया जा सकता है और ये आसानी से डिस्पोज नहीं किए जा सकते हैं। सिंगल यूज वाले प्लास्टिक में वस्तुओं की पैकिंग से लेकर बोतलों जैसे shampoo, detergent, cosmetics, polythene bag, face mask, coffee cup, cling film, कचरा बैग, फूड पैकेजिंग जैसी चीजें आती हैं।
डियर Viewers, हमारे Drishti pcs चैनल पर देखना न भूलें हर मंडे से सैटरडे दोपहर 12 बजे विभिन्न pcs एग्जाम्स के लिए current affairs based MCQ programme daily PCS GK.